Hello everyone, EDU ROCKET channel पर आप सभी का स्वागत है। ये DSSSB special psychology की एक सुपर एमसीक्यू के नाम से सीरीज स्टार्ट की गई है, जिसमें PRT, TGT और PGT लेवल के साइको के क्वेश्चन और चाइल्ड पैडागोजी के क्वेश्चन होंगे। तो फ्रेंड्स, इसको ज़रूर देखें, ये आपके बहुत काम आने वाली है। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 141, अधिगम से संबंधित बहुप्रतिक्रिया का नियम किस श्रेणी का नियम है? मुख्य नियम, गौण नियम, मुख्य एवं गौण दोनों प्रकार का, या इनमें से कोई नहीं। तो ये क्वेश्चन हम पहले कर चुके हैं। बहुप्रतिक्रिया या बहुअनुक्रिया, ये एक गौण नियम है जो थॉर्नडाइक के द्वारा दिया गया है। थॉर्नडाइक ने मुख्य तीन नियम दिए थे और गौण पांच दिए थे। मुख्य में आते हैं अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम और तत्परता का नियम, जबकि गौण में आते हैं बहुअनुक्रिया, आंशिक क्रिया का नियम जिसे हम तत्व प्रबलता भी बोलते हैं, मनोवृत्ति का नियम, सादृश्यता का नियम जिसे हम अनुरूपता भी बोलते हैं, और साहचर्यात्मक रूपांतरण का नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक एन ए क्राउडर किस प्रकार के अनुदेशन के जनक थे? शाखात्मक अभिक्रमित अनुदेशन के, अनुकूलित अभिक्रमित अनुदेशन के, श्रृंखला अभिक्रमित अनुदेशन के, या उपरोक्त सभी के। तो इसका आंसर आएगा शाखात्मक अभिक्रमित अनुदेशन के। शाखीय जो अनुदेशन होता है उसका आविर्भाव मनोविज्ञान की प्रयोगशाला में हुआ था, जबकि जो रेखीय अनुदेशन है जिसे हम श्रृंखला भी बोलते हैं उसका अनुदेशन मानवीय विकास की प्रशिक्षण की समस्याओं के लिए हुआ था। नॉर्मन ए क्राउडर ने उन्नीस सौ चौवन में संयुक्त राज्य अमेरिका में इसका विकास किया। क्राउडर महोदय ने शाखीय अभिक्रम की व्याख्या अधोलिखित ढंग से की है। इसमें जो छात्र को छोटी-छोटी तर्क बुद्धि इकाइयों के जरिए अधिगम की सामग्री प्रस्तुत की जाती है। जैसे ही छात्र ऐसी एक इकाई को पढ़कर उसे भली प्रकार समझ लेता है, उसमें इकाई पर आधारित बहुविकल्पी प्रश्न यानी कि एमसीक्यू पूछे जाते हैं। अगर छात्र सही उत्तर देता है तो उसे अगले पद पर यानी नेक्स्ट स्टेप पर जाने के लिए कहा जाता है। लेकिन अगर छात्र का उत्तर ठीक नहीं होता तो उसके लिए कुछ उपचारात्मक निर्देश दिए जाते हैं तथा उसे फिर से पहले पद का उत्तर देने के लिए कहा जाता है। यह प्रक्रिया तब तक चलती रहती है जब तक शिक्षार्थी ठीक उत्तर नहीं देता। ठीक उत्तर आने पर ही उसे अगले पद की ओर यानी अगले स्टेप्स की ओर जाने के लिए कहा जाता है। इस प्रकार चाहे मंद बुद्धि वाला बच्चा हो चाहे कुशाग्र बुद्धि वाला बच्चा हो, दोनों ही प्रकार के छात्रों को अलग-अलग पदों के माध्यम से अंतिम लक्ष्य यानी व्यवहार तक पहुंचने को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, साइमन बीने के अनुसार बुद्धि क्या है? पहचानने और सुनने की शक्ति, केवल सुनने की शक्ति, केवल पहचानने की शक्ति या कोई नहीं। तो साइमन बीने ने बुद्धि को पहचानने और सुनने की शक्ति के नाम से जाना है। इसका मतलब ए आंसर बिल्कुल ठीक है। आइए नेक्स्ट पर चलते हैं। किस प्रकार के एक अध्यापिका बच्चों को बेहतर समस्या समाधानकर्ता बनाने में सहायता कर सकती है? बच्चों को विविध प्रकार की समस्याओं का समाधान करने के मौके देना तथा हल करते समय सहायता करना, पाठ्य पुस्तकों में समस्याओं को उत्तर देखने के लिए बच्चों को प्रोत्साहित करना, सभी समस्याओं को सल हल सहित प्रदान करना और जो छात्रों के सामने खड़ी हैं समस्याएँ हल करने के लिए पुरस्कार देना। तो इसका मतलब इसका ऑप्शन ए सही है कि बच्चों को अलग-अलग टाइप की हमें प्रॉब्लम्स देनी चाहिए, उसको उसका सॉल्यूशन करने के मौके भी देने चाहिए और फिर उसके बाद थोड़ी सी उनकी हेल्प भी करनी चाहिए। छात्रों के बीच व्यक्तिगत भेद शामिल करने का आधार क्या हो सकता है? शिक्षण के नए तरीके, आकलन के नए तरीके, बहु आकलन या एक और दो दोनों। तो देखिए इसका आंसर एक और तो दोनों होएगा, क्योंकि व्यक्तिगत भेद शामिल मतलब इंडिविजुअल जो डिफरेंस है उसके लिए हमें टीचिंग के भी बहुत सारे मेथड्स आने चाहिए और उनके असेसमेंट वगैरह के भी। तो option D is the right one. Dash व्यक्तित्व के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अनुवांशिकता, पर्यावरण, अनुवांशिकता और पर्यावरण का मिश्रण या परीक्षाओं की संख्या। तो इसका आंसर है सी, अनुवांशिकता और पर्यावरण का मिश्रण। हाँ जी, अनुवांशिकता मतलब हेरिडिटी और पर्यावरण मतलब एनवायरनमेंट, दोनों ही बच्चे की डेवलपमेंट में हेल्प करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाह्य अभिप्रेरणा में शामिल है प्रशंसा और दोषारोपण, प्रतिस्पर्धा, पुरस्कार और दंड, परिणामों का ज्ञान। इनमें से क्या ऑप्शन सही है? तो देखिए बाह्य अभिप्रेरणा में आते हैं जैसे परीक्षा परिणाम है वो भी, तो परिणामों का ज्ञान भी हो गया, पुरस्कार और दंड भी, प्रतिस्पर्धा यानी प्रतियोगिता भी, और प्रशंसा भी और निंदा भी और दोषारोपण। तो इसका आंसर आएगा एक दो तीन चार। जैसे कि खेल में खिलाड़ियों के प्रदर्शन पर भीड़ तालियाँ बजाती है जो उसे और बेहतर प्रदर्शन के लिए प्रेरित कर सकती है। ट्रॉफियाँ भी एक तरह से बाहरी प्रोत्साहन है। प्रतियोगिता भी सामान्य बाह्य प्रेरणा है क्योंकि ये प्रदर्शनकर्ता को जीतने और अन्य को हराने के लिए प्रोत्साहित करती है, न कि गतिविधि के आंतरिक पुरस्कार का लुत्फ उठाने के लिए। उसके बाद बाह्य प्रेरणा जो है एक साधक के बाहर से आती है। सामाजिक मनोवैज्ञानिक शोध ये बताता है कि बाह्य पुरस्कार जो है अति औचित्यता और साथ ही आंतरिक प्रेरणा में कमी की ओर भी लेकर जा सकता है। इसलिए हमें बाह्य प्रोत्साहन को इतना जोर नहीं देना चाहिए क्योंकि ये मोटिवेशन को भी कमज़ोर कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, बहिर्मुखी प्रवृत्ति के व्यक्ति कैसे होते हैं? सामाजिक एवं मित्रतापूर्ण व्यवहार के धनी, तनाव मुक्त, दोनों या कोई नहीं। देखिए तो इसका आंसर आएगा जो बाहर बहिर्मुखी होते हैं यानी एक्सट्रोवर्ट पीपल होते हैं वो बहुत ही सोशली होते हैं, इजीली वो अपने दोस्त बना लेते हैं, इजीली सबसे बात करने लग जाते हैं, तो वो ऑप्शन ए होगा आंसर। नेक्स्ट, सीखने के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सत्य है? सीखना शिक्षार्थी के पूर्व ज्ञान पर आधारित नहीं है, सीखना एक निष्क्रिय ग्रहणशील प्रक्रिया है, ये तो बिल्कुल ही गलत है। सीखना एक एक्टिव एक्टिविटी है और वो भी एक्टिव रहकर ही की जा सकती है। सीखना कौशलों के संचय के समान है, सीखने को सामाजिक क्रियाएं सुविधा देती हैं। हाँ जी, तो इसका सही ऑप्शन होगा डी, सीखने को जो है सामाजिक क्रियाएं सुविधा देती हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक महत्वपूर्ण गतिविधि है जो बच्चे को सीखने के लिए सक्षम बनाती है? संवाद, पुरस्कार, व्याख्यान या निर्देश। तो इसका आंसर आएगा बी, गलत दे रखा है, संवाद, क्योंकि सीखना जो है एक सामाजिक क्रिया का परिणाम है। बालक जितना ज़्यादा सामाजिक क्रियाएं तथा समाज से संबंध रखेगा उसे उतना ही ज़्यादा सीखने का मौका मिलेगा, और जो सामाजिक संवाद है वो बच्चों को सीखने में सबसे ज़्यादा सक्षम बनाती है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन है वो ये ना होकर ये होगा, यानी कि कन्वर्सेशन। संवाद को हम इंग्लिश में कन्वर्सेशन भी कहते हैं। स्किनर के अनुसार भाषा की अभिव्यक्ति होती है अनुकरण द्वारा, संज्ञानात्मक प्रतिनिधित्व द्वारा, उद्दीपक अनुक्रिया प्रतिमान द्वारा, क्लासिक अनुबंधन द्वारा। देखिए स्किनर के अनुसार भाषा की अभिव्यक्ति पूछी है, अगर उसने इसके अनुबंधन पूछा होता तो वो था हमारा ऑपरेंट कंडीशनिंग या यानी क्रिया प्रसूत अनुबंधन, लेकिन भाषा स्किनर के अनुसार जो बच्चे हैं वो अनुकरण के द्वारा यानी इमिटेशन के द्वारा सीखते हैं, तो इसका ये ऑप्शन भी गलत है। अनुकरण के द्वारा और रीइंफोर्समेंट के द्वारा यानी पुनर्बलन के द्वारा भाषा इसमें सीखी जाती है, तो option A is the right one. माता पिता से वंशजों में स्थानांतरित होने वाले लक्षणों को क्या कहा जाता है? पर्यावरण, अनुवांशिकता, जीन्स या होम्योस्टेसिस। तो एक टाइप से अनुवांशिकता है, हेरिडिटी है, जिससे हमारे मतलब जो भी हैं माता पिता के कुछ लक्षण जो हम में आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बालक का स्वास्थ्य, शारीरिक विकास उसके सही विकास के लिए एक महत्वपूर्ण शर्त है। यह कथन असत्य है या सत्य है? पहले तो ये देखते हैं, और इसका आंसर है सत्य है, क्योंकि शारीरिक विकास जो है दूसरे क्षेत्रों के विकासों से संबंध रखता है। लास्ट वाला, हाँ जी, जो बालक का स्वास्थ्य है वो शारीरिक विकास उसके सही विकास के लिए एक महत्वपूर्ण शर्त है। ये बिल्कुल सत्य है, क्योंकि जो शारीरिक विकास है वो बाकी क्षेत्रों के विकास से भी हमारा संबंध रखता है।
ये विकास आपस में संबंधित ही होते हैं, जैसे कि शारीरिक विकास, मानसिक विकास। किसी एक के विकास के बिना दूसरे की डेवलपमेंट में थोड़ी बहुत रुकावट तो आ ही जाती है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा अवलोकन गार्डनर की बहुबुद्धि के सिद्धांत का समर्थन करता है? तो मस्तिष्क के एक भाग में हुई क्षति केवल एक में ही एक ही योग्यता को प्रभावित करती है, न कि संपूर्ण मस्तिष्क को। बुद्धि विश्लेषणात्मक, रचनात्मक और व्यवहारात्मक बुद्धियों के बीच अंतःक्रिया है। विभिन्न बुद्धियों अपने स्वरूप के पढ़ानुक्रमानुसार हैं। अनुदेशों को तैयार करते समय शिक्षकों को शैक्षणिक खोज के किसी विशेष सिद्धांत का अनुपालन करना चाहिए। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए, मस्तिष्क के एक भाग में हुई क्षति केवल एक ही योग्यता को प्रभावित करती है, न कि संपूर्ण मस्तिष्क को। हाँ जी, गार्डनर ने एक बहुबुद्धि सिद्धांत दिया था जिसकी मेन लाइन यही थी कि प्रत्येक बुद्धि एक दूसरे के स्वतंत्र होकर ही कार्य करती है। यदि बुद्धि का कोई भी एक पार्ट डैमेज हो जाता है तो उससे दूसरे पार्ट को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहित को बच्चों को पढ़ाना पसंद है, इसलिए वह बीएड की प्रवेश परीक्षा के लिए खूब परिश्रम तैयारी कर रहा है, वह अभिप्रेरित है आंतरिक रूप से। तो इसका आंसर आएगा आंतरिक रूप से, क्योंकि ये सेल्फ मोटिवेटेड है, वो खुद के इंटरेस्ट के लिए पढ़ रहा है, उसको बाहर से कोई भी फोर्स नहीं लगाया गया उस चीज़ के लिए। तो इसका आंसर ए ही राइट है। अधिगम सिद्धांत के संदर्भ में स्कैफोल्डिंग संकेत करता है। पहले तो ये जानिए कि स्कैफोल्डिंग होता क्या है। स्कैफोल्डिंग एक तरह से गाइडेंस है, एक टेम्परेरी सपोर्ट है, ऐसा सपोर्ट है जो बच्चों को दिया जाता है ड्यूरिंग द लर्निंग प्रोसेस। और पर्सन जो प्रोवाइड करता है स्कैफोल्डिंग उसे हम बोलते हैं मोर नॉलेजेबल अदर, यानी कि M K O. M K O more knowledgeable other वो है पर्सन जो हमें स्कैफोल्डिंग प्रदान करता है। स्कैफोल्डिंग मतलब एक टेम्परेरी सपोर्ट। तो इसका मतलब कोई भी ऐसा सपोर्ट जो हमें लर्निंग के वक्त हमारे काम आए वो होता है स्कैफोल्डिंग। तो इसमें ऑप्शन कौन सा है? अनुरूपित शिक्षण, पूर्वाधिगम का पुनरावृत्ति, वयस्कों द्वारा अधिगम में असहाय सहायता या छात्रों द्वारा की गई गलतियों के कारणों का पता लगाना। तो इसका ऑप्शन सी आएगा। नेक्स्ट, मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य क्या होना चाहिए? शिक्षार्थियों की त्रुटियां निकालना, शिक्षार्थियों की उपलब्धता मापना, कि यह निर्णय करना कि क्या एक विद्यार्थी को अगली कक्षा में प्रोन्नत करना चाहिए या अधिगम की कमियों का पता लगाना और उन्हें दूर करना। हाँ जी, तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही है कि हमें बच्चे की जो लर्निंग में हमारी जो कमियां रह गई हैं उसका पता लगाएं और उनको दूर करें। उनके लिए जो भी हम रेमेडी वगैरह कर सकते हैं, रेमेडियल टीचिंग, वो हमें करनी ही चाहिए।
नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन, सतत और व्यापक मूल्यांकन के लिए सबसे उपयुक्त तार्किक आधार है अधिगम के एक से अधिक पहलुओं का आकलन करना, मूल्यांकन के अवसरों का अधिकतमीकरण, मानव व्यक्तित्व की समग्र प्रकृति या शिक्षकों पर बोझ बढ़ाना। तो इसका है अधिगम के एक से अधिक पहलुओं का आकलन करना। और सीसीई जो अभी आया था, कॉन्टिन्यूस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन, मतलब अभी नहीं, जो सभी स्कूलों में लागू किया गया है, इसका मतलब ये है कि बच्चे का पूरी तरह से मूल्यांकन होना चाहिए, उसके एक से अधिक पहलुओं का आकलन करना चाहिए। जो सीसीई हमारा एफए और एसए से बनता है, एफए यानी फॉर्मेटिव असेसमेंट और एसए यानी समेटिव असेसमेंट। एफए हमारे दो बार होते हैं और एसए एक बार होता है, फिर उसके बाद सेकंड टर्म में भी एसए एफए दो बार और एसए एक बार, यानी टोटल कुल मिलाकर चार बार एफए फॉर्मेटिव असेसमेंट और दो बार एसए यानी समेटिव असेसमेंट होता है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, एक अच्छा अध्यापक विद्यार्थियों के मध्य बढ़ावा देता है प्रतियोगिता की भावना को, सहयोग की भावना को, प्रतिद्वंद्विता की भावना, भावना को या तटस्थता की भावना को। तो यहाँ पे सहयोग की भावना आना चाहिए, क्योंकि एक अच्छा टीचर वही है जो एक दूसरे के बीच सहयोग की भावना यानी कॉरपोरेशन की एक्टिविटी, मतलब एक उसका एक टाइप से इमोशन डेवलप करवाता है स्टूडेंट्स में।
फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.